दोस्तों जब भी आप play store से कोई भी प्रोडक्ट खरीदते हो, मीन्स पेड बुक्स खरीदते हो या फिर पेड एप्लीकेशन यूज करते हो, पेड गेम्स खरीदते हो, तो आप वहाँ पे credit card या डेबिट कार्ड का यूज करते हो। तो वो डेबिट कार्ड और credit card का डिटेल वहाँ पे सेव हो जाता है दोस्तों, और ये आपके लिए सही नहीं है दोस्तों। बहुत बार गूगल के एरर के कारण आपके कार्ड से बिना ओ टी पी के payment कट जाता है। ऐसा मेरे साथ हुआ है दोस्तों, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो हम लोग वहाँ से अपना कार्ड डिटेल delete कैसे करें, कैसे हम लोग play store से जा करके वहाँ पे जो मेरा कार्ड डिटेल सेव है, credit card डिटेल या फिर डेबिट कार्ड डिटेल, तो उसे delete कैसे करें। तो उसके लिए दोस्तों सिंपली आपको play store में जाना है। जा करके दोस्तों यहाँ पे देखिए थ्री लाइन्स दिख रहे हैं, इस पर आपको क्लिक करना है और नीचे की ओर स्लाइड करना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे अकाउंट का एक टैब दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे पांच ऑप्शन खुल के आए हैं, जिसमें कि सबसे ऊपर है payment method. तो payment method पे क्लिक कर देना है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों क्लिक करते ही दिखा दिया कि यहाँ पे मेरा वीज़ा कार्ड सेव है, जिसका कि लास्ट फोर डिजिट है जीरो। तो हम लोगों को ये delete करना है जो सेव कार्ड है। तो delete करने के लिए दोस्तों देखिए सबसे नीचे में एक ऑप्शन है मैनेज payment सेटिंग, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका जो डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र होगा उसमें इसी लेआउट में आपका एक वेब पेज खुल जाएगा। तो इसमें देखिए दोस्तों बता रहा है कि मेरा वीज़ा कार्ड सेव है और लास्ट फोर डिजिट भी यहाँ पे दिखा रहा है दोस्तों, और एक्सपायरी डेट भी दिखा रहा है। लेकिन देखिए दोस्तों सबसे नीचे में दो और ऑप्शन है, remove और एडिट का। तो अगर हम लोगों को एडिट करना होता तो हम लोग यहाँ पे एडिट करते, लेकिन हम लोगों को तो delete करना है। तो हम लोग delete करने के लिए यहाँ remove का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे। ये देखिए दोस्तों एक पॉपअप खुल के आया है और इसमें फिर से पूछ रहा है कि आप remove करना चाहते हो या फिर कैंसिल करना चाहते हो। तो हम लोगों को remove करना है तो हम लोग फिर से remove पे ही क्लिक कर देंगे। देखिए दोस्तों हमारा कार्ड डिटेल delete हो चुका है, अब हमारा कार्ड डिटेल कहीं भी सेव नहीं है। तो इस तरह से आप अपना कार्ड डिटेल play store से delete कर सकते हो और आप अपना कार्ड सेफ रख सकते हो। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी ख़राब लगा दोस्तों तो आप इसी वीडियो के नीचे comment कीजिए ताकि हम अपने अगले वीडियो में सुधार ला सकें।